हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। आज हम अपनी sylow थर्ड थ्योरम करने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले जो भी रिजल्ट उसके अंदर यूज होगा, मैंने हर स्टेप को, हर एक डेफिनेशन को, हर एक थ्योरम के रिजल्ट को पहले ही मेंशन कर दिया है, ताकि जब आप थ्योरम करने बैठो आपको ये समझ में ना आए कि मैडम ये कब आया था, ये तो हमने पढ़ा ही नहीं, ठीक है। तो सब बातों से पहले हम कुछ चीज़ें करते हैं, डेफिनेशंस करते हैं sylow थर्ड थ्योरम से पहले कि क्या है डबल कोसेट की। देखो लेट एच एंड के कोई भी दो सब ग्रुप दे रखे हैं जी की, और एक्स कोई भी एलिमेंट है जी का, देन द सेट. तो जो हमारे पास एच और के के बीच में हम क्या डाल रहे हैं, जी का मेंबर डाल रहे हैं, ठीक है। तो जो ये सेट होगा ना, जो एच के और जी के हेल्प से बनेगा, उसको क्या बोलते हैं हमारे पास, डबल कोसेट्स का सेट बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद हमने पढ़ा था डबल कोसेट डिकम्पोजिशन। तो इसके अंदर ये कहता है कि एनी टू डबल कोसेट्स अगर कोई भी दो डबल कोसेट्स है ना, या तो वो कैसे होंगे, डिसजॉइंट होंगे, या यानी कि या तो उनमें कुछ भी कॉमन नहीं होगा, अगर कॉमन नहीं होगा वो दोनों सेम होंगे, ठीक है। सेकंड ये कहता है कि जो जी है ना, अगर उसके जितने भी डबल कोसेट्स बन रहे हैं और सारे डिस्टिंक्ट है, जी क्या लिखा जाता है, उन सभी डबल कोसेट्स की यूनियन लिखा जाता है। और अगर मुझे ऑर्डर ऑफ जी निकालना है तो जो यूनियन है वो मेरी समेशन में चेंज हो जाता है, और सारे डबल कोसेट्स का जो ऑर्डर होगा, उनका जो सम होगा, वो होगा हमारा ऑर्डर ऑफ जी, ठीक है। फिर हमारे पास ऑर्डर डबल कोसेट पे एक और थ्योरम थी हमारे पास, अगर एच और के कोई भी दो फाइनाइट सब ग्रुप है जी के और एक्स जी का कोई भी एलिमेंट है, तो हम उसको ऐसे ओपन करते हैं, order of H x K कैसे होगा, ऑर्डर ऑफ एच इंटू में ऑर्डर ऑफ के बाय में order of H intersection X K X inverse, ठीक है। उसके बाद फिर एक ये लेमा हमने पढ़ा था, अगर पी कोई भी, लेट पी कोई भी sylow पी सब ग्रुप है जी का, तो जो number of Sylow P sub group होते हैं, यानी कि एन पी होता है, किसके इक्वल होता है, ऑर्डर ऑफ जी बाय में ऑर्डर ऑफ एन पी के, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी। उसके बाद हमने नॉर्मलाइजर पढ़ा, अगर मान लो एच कोई भी जी का सब ग्रुप है तो एन एच में कौन जाएगा, एन एच में जी के वो सारे एलिमेंट जाएंगे जो एच के साथ क्या करते हो, कॉम्यूट करते हो। उसके बाद हम पहुंचते हैं हमारी sylow थर्ड थ्योरम पे। sylow थर्ड थ्योरम की स्टेटमेंट क्या कहती है कि हमें ये प्रूव करके दिखाना है जो number of Sylow P sub group होंगे किसी फाइनाइट ग्रुप के लिए, वो क्या होंगे, N P equal to one plus K P, यानी कि number of Sylow P sub group कितने होंगे, वन प्लस के पी। और जो वन प्लस के पी होगा किसको डिवाइड करेगा, ऑर्डर ऑफ जी को, जहाँ पे के कोई भी क्या है हमारे पास पॉजिटिव इंटीजर है या फिर कह लो नॉन नेगेटिव इंटीजर है। तो इसके लिए देखो हमारे पास क्या है, sylow पी सब ग्रुप में पी कोई भी प्राइम नंबर है और P N order of G को डिवाइड कर रहा है, लेकिन पी की पावर एन प्लस डिवाइड नहीं कर रहा, तो हमारे पास जी के पास एक सब ग्रुप होगा जिसका ऑर्डर पी की पावर एन होगा और उसको क्या बोलेंगे, sylow पी सब ग्रुप बोलेंगे। तो यहाँ पे sylow पी सब ग्रुप का डेफिनेशन के अंदर यूज हो रहा था ना, तो इसलिए मैंने आपको बता दिया sylow पी सब ग्रुप क्या होता है। अगर किसी ग्रुप का ऑर्डर हमारे पास पी की पावर एन है तो पी की पावर एन ही ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड करेगी, उससे हाईएस्ट पावर को डिवाइड नहीं करेगी। तो यहाँ पे हमें क्या देखा, number of Sylow P sub group हैं ग्रुप जी के, वो किससे दिखाए जाएंगे, इस फॉर्मूले से। तो मैंने मान लिया लेट पी क्या है हमारे पास, sylow पी सब ग्रुप है किसका, जी का। अगर sylow पी सब ग्रुप है तो पक्का पी की, अगर उसका ऑर्डर पी की पावर एन है तो पी की power n order of G को डिवाइड करेगी, उससे हाईएस्ट पावर नहीं करेगी, यही हमने डेफिनेशन में पढ़ा। अब देखो, जो डबल कोसेट डिकम्पोज हमने पढ़ा था, जी क्या लिखी जाती है, यूनियन लिखी जाती है डिस्टिंक्ट डबल कोसेट्स की, और हम ऑर्डर निकालते हैं तो यूनियन किसमें चेंज हो जाती है, समेशन, यही पढ़ा था, जहाँ पे एच और के क्या है, इसके सब ग्रुप है, लेकिन यहाँ पे तो हमारे पास पी ही एक सब ग्रुप है, ठीक है, पी ही क्या मान के चले, पी सब ग्रुप है, तो हमने क्या ले लिया, एच और के की जगह दोनों की जगह पी ले लिया, तो ऑर्डर ऑफ जी में क्या हो जाएगा, एच एक्स के था ना, एच की जगह पे पी और के की जगह भी पी। अब नेक्स्ट स्टेप पे हमने क्या कर लिया, जी को दो चीज़ों में डिवाइड कर लिया, जी के अंदर वो एलिमेंट ले लिए जो पी के साथ कॉम्यूट करते हैं, उनका तो एक सेट बना लिया, अगर पी के साथ कॉम्यूट करेंगे यानी कि जो एनपी में बिलोंग करते हैं, और जी के वो एलिमेंट जो पी के साथ कॉम्यूट नहीं करते यानी जो एनपी में बिलोंग नहीं करते, उनका समेशन अलग से ले लिया। तब मैं क्या करूँगी, दोनों समेशनों को अलग अलग क्या करूँगी, सोल्व करके दिखाऊंगी। अगर हमारा एक्स एन पी में बिलोंग करता है तो पक्का एक्स पी के साथ कॉम्यूट करेगा, तो एक्स पी को क्या लिख सकती हूँ, पी एक्स लिख सकती हूँ, दोनों तरफ पी से मल्टीप्लाई करा दिया। अगर हमारे पास पी सब ग्रुप है, पी क्या है, सब ग्रुप है, पी पी को क्या लिख सकती हूँ, पी लिख सकती हूँ, तो पी एक्स आ गया। दोनों तरफ यूनियन अप्लाई कर दी। यूनियन अप्लाई करने के बाद देखो अब हमारे पास एक रिजल्ट होता था, अगर पी एन पी का सब ग्रुप है, ये तो हमें पता है कि हर एक ग्रुप खुद के नॉर्मलाइजर का क्या होता है, सब ग्रुप होता है, पी एन पी का और एन पी जी का, ये होती है कंडीशन। तो देखो पी सब ग्रुप है एन पी का और पी एक्स क्या है, राइट कोसेट। क्यों? क्योंकि राइट ग्रुप का मेंबर क्या है, राइट साइड में, पी एक्स कैसा है, राइट कोसेट है। तो हमारे पास जिसका वो राइट कोसेट है ना, जिस भी ग्रुप का वो राइट कोसेट है, तो मैं उसको क्या लिख सकती हूँ, जितने भी उसके राइट कोसेट है ना, अगर मैं उनकी यूनियन कर दूँ ना, वापस से मुझे वो मिल जाता है। जैसे कि जी के जितने भी सब ग्रुप्स हैं उनकी यूनियन कर दो ना, वापस वो जी बना देते हैं। तो ऐसे यहाँ पे है, तो यानी कि ये यूनियन इसके बराबर थी, ये यूनियन इसके बराबर, यानी ओवरऑल ये इसके बराबर हो गया, ठीक है। तो फर्स्ट समेशन का तो अब हमारे पास यूनियन आ गया, लेकिन मुझे इसके लिए क्या चाहिए, समेशन चाहिए ना, तो मैंने यूनियन की जगह समेशन लूंगी तो क्या हो जाएगा, ऑर्डर निकालूंगी तो यूनियन समेशन में चेंज हो जाएगा और ये आ गया, यानी कि फर्स्ट समेशन को हमने सोल्व कर लिया। सेकंड में जब एक्स एन पी में बिलोंग नहीं करता तो पक्का एक्स पी के साथ कॉम्यूट नहीं करेगा, एक्स पी के साथ कॉम्यूट नहीं करेगा तो X P equal to P X नहीं होगा, X P equal to P X नहीं होगा तो X P X inverse P के इक्वल नहीं होगा, ठीक है। लेकिन ये इनकी जो इंटरसेक्शन होगी वो सब ग्रुप होगी पी के, क्योंकि ये इंटरसेक्शन पी में भी जाएगी, ये एक्स पी एक्स इनवर्स में भी जाएगी, पता है ना आपको, ए इंटरसेक्शन बी होते हैं वो ए में भी और वो बी में भी, ठीक है। प्रॉपरली कंटेन करेगा, प्रॉपरली क्यों कंटेन करेगा, क्योंकि ये हमारे पास क्या है, आपस में इक्वल नहीं है, ठीक है। तो ये कह रहा है क्योंकि अगर मान लो इनकी इंटरसेक्शन पी आ जाती, पी आ जाती तो पक्का ये दोनों क्या हो जाते हैं हमारे पास इक्वल हो जाते, लेकिन इक्वल नहीं है, इसलिए क्या लिख रहा है, प्रॉपरली कंटेन है पी में। इसका मतलब क्या है, इसका ऑर्डर पी के ऑर्डर के इक्वल होता तो क्या पता सेम हो भी जाता है इन दोनों का ऑर्डर, लेकिन इक्वल नहीं है तो पक्का इसका ऑर्डर इससे क्या है, लेस है। लेकिन पी तो sylow पी सब ग्रुप था, इसका ऑर्डर पी की पावर एन था, तो पक्का इसका ऑर्डर क्या होगा, होगा तो प्राइम की कुछ पावर, लेकिन वो जो पावर होगी वो इस पावर से क्या रहेगी, लेस रहेगी, ठीक है। Now we know that, अब हमने ये रिजल्ट पढ़ा था यहाँ पे।
पढ़ा था ना। तो यहाँ से हम order of P x P को कैसे ओपन कर सकते हैं, order of P into order of P by में order of P intersection X P inverse. Order of P क्या है, पी की power N, order of P क्या है, पी की power N, order of P intersection X P X inverse अभी बता के आए पी की पावर एम है, तो ऊपर जाके क्या हो जाएगा पी की पावर, यहाँ पे पी की पावर टू एन बेस सेम है और ये ऊपर जाके नेगेटिव। अब मैंने क्या किया, वन ऐड कर दिया, वन सब्ट्रैक्ट कर दिया, टू एन को एक बार एन लिख लिया, एक बार एन लिख लिया, ठीक है, एक बार पी की पावर एन प्लस वन अलग सोल्व कर लिया, इसको अलग से सोल्व कर लिया, ठीक है। उसके बाद देखो हमारे पास क्या है, तो यहाँ से order of P x P हमारे पास ये आ गया। This imply अगर मैं एट को टू इंटू फोर लिख पाती हूँ तो टू बी एट को डिवाइड करता है, फोर बी एट को, तो यहाँ से पी की पावर एन प्लस वन इसको डिवाइड कर गया जहाँ पे एक्स एन पी में बिलोंग नहीं कर रहा था। अब वो ये कह रहा है हर एक एक्स, हर एक एक्स जो जी के लिए है वो उसको डिवाइड कर रहा है, तो यानी इसके समेशन को भी करेगा जहाँ पे एक्स एन पी में बिलोंग नहीं कर रहा। तो इसका मतलब क्या आ गया, अगर मैं कह दूँ कि टू नाइन को डिवाइड कर रहा है तो नाइन क्या होगा हमारे पास, अगर मान लो मैं कह रही हूँ टू एट को डिवाइड कर रहा है तो एट क्या लिखा जाएगा, टू इंटू फोर लिखा जाएगा ना। तो इसी तरह यहाँ पे लिख दिया इसको पी की power N plus one into में कुछ ना कुछ क्या हो गया हमारे पास, क्वोशेंट हो गया, ठीक है। नाउ अब हमने क्या किया, हमारे पास दो समेशन की वैल्यू आ गई, एक समेशन की वैल्यू ये आ गई और एक समेशन की वैल्यू ये, जिनको मैं सोल्व कर रही थी। इन दोनों समेशन की वैल्यू को इस इक्वेशन में जाके क्या कर देती हूँ, सब्स्टिट्यूट। पहले समेशन की जगह पे तो आ गया ऑर्डर ऑफ एन पी, दूसरे की जगह पे ये आ गया। अब मैंने क्या किया, इस इक्वेशन को throughout order of N P से डिवाइड करा दिया, ये तो वन बन गया, ये वाली चीज़ आ गई। अब देखो एन पी मैंने बताया था पी एन पी का सब ग्रुप, एन पी जी का, एन पी जी का सब ग्रुप है और लैग्रेंज थ्योरम ये कहते हैं सब ग्रुप का ऑर्डर ग्रुप के ऑर्डर को डिवाइड करता है, डिवाइड करेगा तो ये भी एक इंटीजर। अब देखो ये एक इंटीजर, ये एक इंटीजर, तो इसको भी क्या होना पड़ेगा, इंटीजर होना पड़ेगा, क्योंकि अगर मैं इसको ले आऊँगी इंटीजर माइनस इंटीजर इंटीजर, तो इसको भी क्या होना पड़ेगा, इंटीजर होना पड़ेगा। अब ये कह रहा है पी एन पी का सब ग्रुप है, तो फिर से लैग्रेंज थ्योरम में कहते हैं कि सब ग्रुप का ऑर्डर ग्रुप के ऑर्डर को डिवाइड करता है, तो इसका मतलब पी की पावर एन है इसका, तो पी की पावर एन इसको डिवाइड करवा रहा है, वही बात फिर आ गई, टू एट को डिवाइड करा रहा है तो इसका मतलब eight equal to two into में फोर कुछ क्वोशेंट रहेगा, वो मैंने मान लिया आर है। फिर हमने क्या किया, यहाँ से इसकी वैल्यूज को जाके यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दिया। ऑर्डर ऑफ एन पी की वैल्यू क्या थी, पी की power N into R, P की पावर एन से पी की पावर एन, बचा क्या P into T by R, T भी एक इंटीजर are भी एक इंटीजर, तो मैंने टी बाई are को नाम दे दिया के का। तो यहाँ से क्या आ गया, यहाँ से इसकी वैल्यू पी की आ गई, इसकी वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, order of G by order of N P equal to one plus K P आ गया। लेकिन अभी हमने पढ़ा था पीछे, देखो मैंने अभी बताया था आपको, ऑर्डर ऑफ जी बाय में ऑर्डर ऑफ एन पी किसके इक्वल होता है, एन पी के। तो यहाँ से आपके पास क्या आ गया, एन पी इक्वल टू में वन प्लस के पी आ गया। क्या आ गया हमारे पास, मैंने बता भी रखा है कि लेमा में हमने ऐसे बताया था, तो एन पी क्या आ गया वन प्लस के पी, ठीक है। आल्सो यहाँ से हमारे पास order of G equal by में ऑर्डर ऑफ एन पी किसके इक्वल आया था, वन प्लस के पी के। तो यहाँ से बच्चे क्या आ जाएगा, order of G equal to one plus K P into में ऑर्डर ऑफ एन पी। यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करा दिया मैंने इस इक्वेशन को।
ठीक है? तो यहाँ से क्या आ गया? फिर से वही एट को अगर मैं टू इंटू फोर लिख पा रही हूँ तो टू भी एट को डिवाइड करेगा फोर भी। तो मेरे पास यहाँ से आ गया one plus K P divide order of G. इसका मतलब जो number of Sylow P sub group थे वो हमने दिखा दिया वन प्लस के पी है, और ये भी दिखा दिया one plus K P divides order of G को। और हमें ना थ्योरम के अंदर यही प्रूव करके दिखाना था कि number of Sylow sub group one plus K P होंगे और one plus K P order of G को डिवाइड करता है, और ये हमने यहाँ पे प्रूव करके दिखा दिया। तो बच्चे आपने देखा भी इस थ्योरम के अंदर कुछ नहीं था, सिर्फ दोनों समेशंस की वैल्यू को निकालना। और हमने फिर क्या लगाया, मैंने वो इस वाले लाइन को याद रखना, P J sub group of N P, N P J sub group of G. एक बार तो इसके सब ग्रुप लैग्रांज थ्योरम इसमें लगा दी, एक बार लैग्रांज थ्योरम इसमें लगा दी। क्यों लगाई? क्योंकि हमें इस पार्ट को प्रूव करके दिखाना था। इस पार्ट के लिए हमने लैग्रांज थ्योरम निकाली, इसके लिए हमने के पी को निकाल के दिखाया, अदरवाइज ये दोनों चीज़ें तो हमारे पास ऑलरेडी आ गई थी। ठीक है, तो ये थी आपके पास सिलो थर्ड थ्योरम। अगर कोई डाउट होए किसी भी लाइन में किसी भी स्टेप में तो पूछ लेना भाई।